चक्रवात से संदर्भित जो अपने लास्ट में बात हुई उष्णकटिबंधीय चक्रवात, उसी वाले पार्ट में अपन के दूसरा जो चक्रवात जो बी पार्ट है, जहाँ अपन ने कहा कि चक्रवात के दो प्रकार हैं, एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात, एक शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। तो पिछली क्लास में अपन ने बात की चक्रवात क्या है, चक्रवातों की विशेषता क्या है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात में मौसमी प्रणाली किस रूप में विकसित होती है और विश्व में उनको भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता है, इसके संदर्भित अपनी बात हुई थी। तो दूसरा चक्रवात का जो प्रकार है जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, तो अपन दूसरा जो आज अपना पार्ट टू है चक्रवात पार्ट टू यानी दूसरी कक्षा जो है, दूसरी क्लास है अपनी, तो इसके बारे में अपन बात करते हैं। देखिए, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात टेम्परेट Cyclone, यानी ये शीतोष्ण कटिबंध के आधार पर इस चक्रवात का प्रभाव शीतोष्ण कटिबंध में होने के कारण इसको शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात कहा गया है। तो यहाँ अपन इस चक्रवात की उत्पत्ति से संदर्भित बात है, या अपन कहें इसकी मौसमी प्रणाली किस रूप में विकसित होती है, वहां से अपन बात शुरू करते हैं। देखिए, इस चक्रवात यानी शीतोष्ण कटिबंधीय, इस चक्रवात की उत्पत्ति वाताग्र से होती है। ये ध्यान रखना है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात में वाताग्र का विकास नहीं होता है। वाताग्र क्या है? जो अपन कहें ठंडी व गर्म वायु राशि, दूसरे शब्दों में कहें दो विपरीत स्वभाव की वायु राशियों के मिलने से एक तिरछी दीवार नुमा सतह बनती है, जिसको वाताग्र कहते हैं, फ्रंट कहते हैं। और जो अपन कहें वाताग्र के आधार पर ही इस चक्रवात की उत्पत्ति होती है। जबकि उष्णकटिबंधीय चक्रवात में गर्म महासागरीय सतह, जिसका टेम्परेचर 27 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा था, एक समान वायु राशि थी। यहाँ अलग अलग स्वभाव की वायु राशियां हैं, एक ठंडी वायु राशि तो दूसरी गर्म वायु राशि, और उन दोनों के मिलने से अपन कहें एक तिरछी या एक ढलवा सतह का निर्माण होता है, उसको अपन वाताग्र कहते हैं। वाताग्र की बात अपन अलग से क्लास में करेंगे। तो यहाँ तो अपने बात की है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति किसके माध्यम से होती है? वाताग्र से होती है। हालांकि फिट्जरॉय महोदय ने सबसे पहले वायु राशियों के आधार पर ही शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति को बताया था। तो ये ध्यान भी रखना है, इसी में लिख दें नोट करके।
विश्व में सर्वप्रथम विश्व में सर्वप्रथम गर्म व ठंडी वायु राशियों विश्व में सर्वप्रथम गर्म व ठंडी वायु राशियों के मिलने से चक्रवात की उत्पत्ति की जानकारी फिट्जरॉय फिट्जरॉय महोदय ने दी। यानी विश्व में सबसे पहली बार गर्म व ठंडी वायु राशि यानी दो विपरीत स्वभाव की, दो विपरीत गुण वाली वायु राशियों के मिलने से चक्रवात की उत्पत्ति की जानकारी किसने दी है? फिट्जरॉय महोदय ने दी है। और इसी के आधार पर अपन ने कहा कि जिसको नाम क्या रखा, ठंडी व गर्म वायु राशियों के मिलने को जिसको नाम क्या रख दिया अपन ने, वाताग्र फ्रंट नाम दिया है। अब अपन आते जो वाताग्र की बात है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति से संबंधित वाताग्र का क्या सिद्धांत है, देखिए आगे इसी में। शीतोष्ण कटिबंधीय शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति से संबंधित उत्पत्ति से संबंधित बर्कनीज महोदय ने बर्कनीज महोदय ने धुरीय वाताग्र सिद्धांत।
ओब्लिक, इसे ही दूसरा नाम जो देते हैं लहर सिद्धांत, और इसे ही अपन जो तीसरा नाम देते हैं जिसको कहते हैं बर्जेन सिद्धांत, बर्जेन सिद्धांत दिया। वी बर्कनीज व जे बर्कनीज पिता पुत्र जो अपन कहें दोनों ने तो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति से संबंधित बर्कनीज महोदय ने, बर्कनीज महोदय ने धुरीय वाताग्र सिद्धांत या इसे ही अपने दूसरा नाम दिया लहर सिद्धांत या फिर अपने नाम दिया इसको बर्जेन सिद्धांत दिया। और इसी के आधार पर उन्होंने बताया है कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति कैसे होती है, सिद्धांत दिया। आगे इसी में लिखें, इस सिद्धांत में, इस सिद्धांत में बर्कनीज महोदय ने, बर्कनीज महोदय ने उत्पत्ति से संबंधित, उत्पत्ति से संबंधित चक्रवात की छह अवस्थाओं का उल्लेख किया। यानी कहने का मतलब बार्कनीज महोदय ने धुरीय जो वाताग्र सिद्धांत है उसकी उत्पत्ति से संबंधित अपने सिद्धांत में सिक्स स्टेज छह अवस्थाएं बताई हैं। तो ये भी आपको एक ध्यान रखना है यदि आप तथ्यात्मक दृष्टि से, जहाँ बार्कनीज महोदय ने अपने धुरीय वाताग्र सिद्धांत में शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति से संबंधित कितनी अवस्थाओं का उल्लेख किया है, तो ये ध्यान रखना है सिक्स अवस्थाओं की, छह अवस्थाओं की बात करते हैं। ये छह अवस्थाएं, छह अवस्थाएं किस रूप में हैं देखिए आपको एक डायग्राम के माध्यम से और ज़्यादा स्पष्ट होगा। ये आपके सामने देखिए, इसमें जैसे ये फर्स्ट स्टेज है आपके सामने, इस फर्स्ट स्टेज में जब आप देखेंगे तो ये ये आपके सामने ये तो वाताग्र के रूप में फिर वाताग्र की स्थिति है। ये ऊपर की तरफ आपके सामने इसको लिखा इस तरीके से, ये ठंडी वायु राशि, और नीचे की तरफ आपके सामने लिखा इसको ये गर्म वायु राशि। अभी दोनों अपन के पैरेलल रूप में हैं जो फर्स्ट स्टेज है। अब धीरे धीरे इनमें अपन कहें जो मुड़ाव होगा तो उसे धीरे धीरे फिर अपन के एक ढलवा सतह का निर्माण होगा और जिसे अपन वाताग्र का नाम देते हैं। तो ये पहली स्थिति तो ये है कि ठंडी वायु राशि ऊपर की तरफ, नीचे अपन ने कहा है गर्म वायु राशि, और बीच में अपन के ये वाताग्र की स्थिति है फर्स्ट स्टेज में। अब देखिए सेकंड स्टेज, सेकंड अवस्था, ये फर्स्ट अवस्था है। सेकंड स्टेज में देखिए, पेन को थोड़ा बारीक करते हैं इसको, ये देखिए, और इसमें हल्के रूप में आपके सामने ये इस रूप में अपन कहें बात जो अलग अलग दिखाया है, ये अपन कहें ये उष्ण वाताग्र है, ये शीत वाताग्र है। तो इसमें आपके सामने नाम लिख देते हैं यहाँ इसमें ये उष्ण वाताग्र और ये शीत वाताग्र, और नीचे की तरफ आप देखेंगे तो ये आपके सामने ये गर्म वायु राशि है, और ऊपर वाले भाग में आपके सामने देखें तो ये ये ठंडी वायु राशि, ये सेकंड स्टेज में थोड़ा सा इसमें लहरदार रूप में आकृति का निर्माण हुआ है। अब देखिए थर्ड स्टेज, और इसको लिख दिया अपन ने थर्ड स्टेज, तीसरी अवस्था। तीसरी अवस्था हम देखिए और ज़्यादा विकसित रूप में, और ये स्थिति जो आपके सामने बनी है और ये आपके सामने इस रूप में बनाया, और ये उष्ण वाताग्र और इस तरफ वाले भाग में ये शीत वाताग्र। ये अपन कहें कि गर्म वायु राशि है और ऊपर की तरफ ये ठंडी वायु राशि ये घुमावदार रूप में। ये थर्ड स्टेज है। और फोर्थ स्टेज में जब आप देखेंगे तो और ज़्यादा लहरदार रूप में विकसित होगी। और ये देखिए आप फोर्थ स्टेज, चौथी अवस्था। एक बार तो आप देखें इसको, ये, ये अच्छा रहेगा, स्टेज से कंफ्यूज नहीं होगा। ये फोर्थ स्टेज अवस्था, और फोर्थ अवस्था में देखिए किस रूप में है। देखिए अब इस रूप, और ये आपके सामने ये गर्म वायु राशि और ये ऊपर ठंडी वायु राशि, ठीक है। और इस वाले पार्ट को अपने का ये उष्ण वाताग्र और ये इधर देखें तो ये शीत वाताग्र।
ये वाला पार्ट, या अपन कहें उष्ण वाताग्र, ये शीत वाताग्र, ऊपर ठंडी और ये गर्म, और अब ये अपन के अच्छे ढंग से पूरे रूप में लहरदार रूप में विकसित हो गया। और सही मायने में अपन देखें तो जो वाताग्र का जो चरम विकास होता है, मैक्सिमम विकास होता है, वो फोर्थ स्टेज है। तो प्रश्न कई बार ऐसा भी आता है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की चरम विकास की अवस्था कौन सी है? फोर्थ अवस्था। तो इस पे ध्यान रखना, ये चरम विकास की अवस्था है, चरम विकास, क्लाइमेक्स, चरम विकास की अवस्था। और इस चरम विकास की अवस्था के बाद धीरे धीरे जब आप देखेंगे तो फिर जो अपन कहें चक्रवात क्षीण होना शुरू हो जाएगा, समाप्त होना शुरू हो जाएगा, और वो अगली स्टेज आएगी, वो अपन कहें फिफ्थ है, जो पांचवी अवस्था है। अब देखिए पांच नंबर पे फिफ्थ अवस्था, इस वाले पार्ट में देखिए, और अब चक्रवात ऊपर से कटना शुरू हो गया है। देखिए इस वाले पार्ट में ऊपर से कटना शुरू हो गया, क्षीण होना शुरू हो गया। इसको अपन लिखते हैं जहां अपन कह रहे हैं ये शीत वाताग्र, ये उष्ण वाताग्र, यहाँ गर्म वायु राशि और यहाँ ये ठंडी वायु राशि, ये, ये, ये ठंडी वायु राशि। और इस अवस्था में जब अपन कहें कि चक्रवात धीरे धीरे ऊपर से अपन कहें जो ठंडी वायु राशि पीछे वाले भाग से आके मिल जाती है तेजी से चलते हुए, तो धीरे धीरे अपन कहें चक्रवात का अवसान प्रारंभ हो गया। तो ये ध्यान रखना, जो पांचवी स्टेज है, पांचवी अवस्था है, ये ध्यान रखना चक्रवात अवसान प्रारंभ।
की अवस्था है। अब चक्रवात धीरे धीरे क्षीण होने लगा है, अवसान होने लगा है, इसलिए इसको नाम रखा है चक्रवात अवसान प्रारंभ की अवस्था के रूप में भी जानते हैं। इसको चक्रवात क्षय भी कह देते हैं, क्षय का मतलब न विनाश होना। और अंतिम जो सात नंबर की जो स्थिति है, देखिए आप, नहीं सॉरी छह नंबर की जो स्टेज है, और ये आपके सामने, और छह नंबर वाली स्थिति में फिर देखिए आप इस रूप में, जहाँ अपन जो प्रथम वाली जो स्थिति आई थी, फर्स्ट में ठंडी वायु राशि और गर्म वायु राशि, इसी रूप में जब आप देखेंगे तो ऐसे तिरछे रूप में आपके सामने ये आपके सामने इसको इस तरीके से बनाया, ये ठंडी वायु राशि और ये नीचे की तरफ गर्म वायु राशि, और ये अपन कहें जो अवस्था है ये है सिक्स अवस्था के संदर्भ। तो इस तरीके से ये जो सिक्स स्टेज बताई बर्कनेज महोदय ने शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति से संबंधित छह अवस्थाएं बताई। पहला प्रश्न, इस डायग्राम से कोई प्रश्न बन सकता है तो आपको दिख रहा होगा चक्रवात विकास की चरम, चक्रवात की चरम विकास की अवस्था कौन सी है, तो अपन बात करते हैं फोर्थ स्टेज। और फिर यदि पूछता है चक्रवात अवसान या चक्रवात क्षय प्रारंभ की अवस्था, तो फिर कौन सी अवस्था है, फिफ्थ स्टेज। ये अवस्था अपन कहें अवसान की अवस्था है। यहाँ चक्रवात क्षीण होना प्रारंभ हो जाता है, जिसको अवसान की अवस्था के रूप में भी जानते हैं। ये बर्कनेज महोदय ने बताए सामान्य तौर पर शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की फोर स्टेज होती है, चार अवस्थाएं होती हैं। एक अवस्था चक्रवात की उत्पत्ति होना, दूसरा चक्रवात का ओपन खुलना, तीसरा चक्रवात का सरोंधित रूप होना, सरोंधित यानी ऑक्लूडेड, और चौथी अवस्था चक्रवात का अवसान होना। तो ऐसे रूप में भी कोई प्रश्न हो सकता है।
देखिए अगले वाले में लिख देता हूं मैं आगे। सामान्यतः शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की चार अवस्थाएं होती हैं, फोर स्टेज। चार कौन सी अवस्थाएं होती हैं? एक नंबर अवस्था चक्रवात उत्पत्ति की अवस्था, फर्स्ट जो प्रथम अवस्था है वो चक्रवात उत्पत्ति की अवस्था से संबंधित है। दूसरी सेकंड चक्रवात का खुलना, खुलना यानी चक्रवात का ओपन होना, चक्रवात का ओपन होना। तीसरी सरौंधित, सरौंधित अवस्था, ऑक्लूडेड। और चौथी जो अवस्था है अपन कहें फोर्थ, चक्रवात अवसान अवस्था। ये अपन कहें ये चार अवस्थाएं हैं जो अपने कहा है अब उत्पत्ति से खुलना, सरौंधित और चक्रवात का अवसान। तो जहां बर्कनीज महोदय ने छह अवस्थाएं बताई हैं, उसी के आधार पर यदि देखा जाए और कोई प्रश्न आए सामान्य तौर पर टेम्परेट Cyclone के अंदर कितनी स्टेजेज होती है, फोर स्टेज, ओरिजिन उत्पत्ति होना, फिर ओपन खुलना, उसके बाद सरौंधित ऑक्लूडेड रूप में, और फिर चक्रवात अवसान की अवस्था। अब इसके बाद अपन देखते हैं जो इससे संदर्भित जो अपन कहें शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात में मौसमी प्रणाली किस रूप में विकसित होती है, मौसमी क्रियाविधि।
शीतोष्ण कटिबंधीय शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों में मौसमी क्रियाविधि। किस तरीके चक्रवात गति करता है, कौन से बादल बनते हैं, कैसे वर्षा होती है, किस रूप में क्या स्थिति होती है। एक आदर्श रूप की जो स्थिति है, आप देखिए इसके चित्र के माध्यम से अपन इसको देखेंगे तो आपको स्पष्ट होगा। देखिए ये आपके सामने देखिए, इसको आपने लिखा अपन ने उष्ण वाताग्र, ये वाला जो पार्ट, इस वाले पार्ट को अपन ने लिखा शीत वाताग्र। वाताग्र वात का अग्रभाग जो आगे वाला हिस्सा है उष्ण वाताग्र। फिर आप देखिए इससे संदर्भित ये जो आपको इस रूप में जो ये नजर आ रहा है, ये आपके सामने ये ठंडी वायु राशियों के संदर्भित रूप में है। ये उष्ण वाताग्र और ये जो आप देखेंगे तो ये गर्म वायु राशि है, ये गर्म वायु राशि और ऊपर देखें तो ये ठंडी वायु राशि। अब देखिए जब ये पार्ट आगे उष्ण वाताग्र का है तो इससे पीछे भी ये गर्म वायु राशि है, इस वाले भाग को नाम दिया जाता है उष्ण उष्ण वृत्तांश, उष्ण वृत्तांश, यानी उष्ण वाताग्र से पीछे का भाग है वो उष्ण वृत्तांश का भाग है। फिर अपन के शीत वाताग्र और शीत वाताग्र के पीछे वाला जो भाग है इसको नाम दिया जाता है अपन कहें शीत वृत्तांश।
शीत वृत्तांश, ये अपन के ठंडी वायु राशि। तो जब चक्रवात गति करता है तो उस गति करने की स्थिति में सबसे पहले उष्ण वाताग्र का भाग है वो पहुंचता है, और जैसे उष्ण वाताग्र का भाग पहुंचता है तो उस क्षेत्र का अचानक तापमान बढ़ता है, और ये तापमान बढ़ना ही वहां चक्रवात आगमन का सूचक है। और जैसे ये उष्ण वाताग्र वहां पहुंचा तो इसके साथ जो बनने वाले जो अपन कहीं बादल हैं इस वाले भाग में, तो यहाँ इस वाले भाग के साथ जो बादल बनते हैं, और ये जो बादल हैं ये हैं वर्षा स्त्री बादल, वर्ष, वर्षा स्त्री मेघ या बादल। और वर्षा स्त्री जो बादल हैं इनसे हल्की वर्षा होती है। फिर अपन के उसके पीछे का भाग उष्ण वृत्तांश का भाग आता है, वर्षा की मात्रा कम हो जाती है, तापमान में और वृद्धि होने लगती है, जो अपने उष्ण वृत्तांश का भाग आता है। और जो अपन कहें यहाँ वर्षा कम होना ही उष्ण वृत्तांश का सूचक है। फिर पुनः तापमान गिरने लगता है, तापमान घटने लगता है और शीत वाताग्र पहुंचता है। और शीत वाताग्र के अंदर यहाँ अपन कहें कुमुलोनिम्बस बादल होते हैं, कुमुलोनिम्बस, कपासी वर्षा मेघ, कपासी वर्षा मेघ या कुमुलोनिम्बस, कपासी वर्षा मेघ जो बादल हैं और इनसे अपेक्षाकृत भारी वर्षा होती है, अधिक वर्षा होती है। और फिर ये आगे घूमता हुआ फिर अपन के उष्ण वृत्तांश का भाग आता है, वर्षा की मात्रा धीरे धीरे कम होती है और चक्रवात गति करते हुए आगे बढ़ जाता है। लेकिन इस चक्रवात में ऐसा कोई पार्ट नहीं है जहां वर्षा नहीं है, वर्षा की मात्रा में अंतर आता है। जैसे अपने कहा कि वर्षा कम है और कम होगी वर्षा सामान्यतः, फिर वर्षा बढ़ गई, फिर कम हो गई। लेकिन उष्णकटिबंधीय चक्रवात का जो बीच का पार्ट आता है, जिसमें अपन ने कहा था चक्रवात की जो आंख है, नेत्र है या चक्षु है, वो बादल रहित क्षेत्र है जहां वर्षा रुक जाती है, जबकि इसमें पूरे भाग में वर्षा होती है। लेकिन उष्णकटिबंधीय चक्रवात की तरह अचानक भारी वर्षा नहीं होती। तो इसके संदर्भ में अब अपन इसको क्रियाविधि को लिखते हैं। देखिए आगे इसमें संदर्भित रूप में अब देखें।
किसी स्थान किसी स्थान का अचानक तापमान बढ़ना चक्रवात आगमन का सूचक है। किसी स्थान का अचानक तापमान बढ़ना चक्रवात आगमन का सूचक है। आगे इसी में देखें, सर्वप्रथम उष्ण वाताग्र, जो अपन कहीं शुरुआत का जो प्रथम भाग है जिसको अपन ने नाम रखा है उष्ण वाताग्र। और देखिए इस वाले पार्ट में जैसे आपको ध्यान हो तो अपने का ये कौन सा वाताग्र है, उष्ण वाताग्र। तो सबसे पहले उष्ण वाताग्र का भाग अपन कहीं पहुंचता है। देखिए सर्वप्रथम उष्ण वाताग्र का भाग भाग पहुंचता है, जिससे वर्षा स्त्री बादलों से हल्की वर्षा होती है, हल्की वर्षा होती है। कुछ समय बाद तापमान में वृद्धि तापमान में वृद्धि होने लगती है तथा वर्षा की मात्रा घटती जाती है, जो जो उष्ण वृत्तांश जो उष्ण वृत्तांश आगमन का का सूचक है। ताकि पहले उष्ण वाताग्र आता है, कपासी सॉरी वर्षा स्त्री बादलों से हल्की बारिश होती है। कुछ समय बाद पुनः फिर तापमान में और वृद्धि होने लगती है और वर्षा की मात्रा घट जाती है, जिसको अपने कहा किसकी सूचना है, वो उष्ण वृत्तांश आगमन का सूचक है। फिर देखिए आगे, पुनः तापमान घटने लगता है तथा कपासी वर्षा कपासी वर्षा मेघों से, बादलों से पुनः तापमान घटने लगता है तथा कपासी वर्षा मेघों से भारी वर्षा भारी वर्षा होती है, जो जो शीत वाताग्र जो शीत वाताग्र के आगमन का आगमन का सूचक है, आगमन का सूचक है। धीरे धीरे वर्षा की मात्रा घटती जाती है, घटती जाती है, जिससे शीत वृत्तांश का भाग पहुंच जाता है।
भाग पहुंच जाता है तथा इस तरह चक्रवात गति करते हुए चक्रवात गति करते हुए आगे बढ़ जाता है। इसी संदर्भित जो अपन कहें शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों का जो मार्ग है, पथ है, उसको झंझा पथ कहा जाता है। तो इसी में लिख दें आगे, शीतोष्ण कटिबंधीय शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की मार्ग को मार्ग को झंझा पथ, स्ट्रॉम ट्रैक, झंझा पथ कहा जाता है, कहा जाता है। देखिए इसकी जो पूरी कंप्लीट कहानी के रूप में है, यदि आप फिर एक बार डायग्राम से आप समझेंगे तो और ज़्यादा स्थिति स्पष्ट होगी आपकी। ये जो अपने चित्र बनाया था, ये आदर्श रूप में अपने कहा कि इसकी जो मौसमी क्रियाविधि किस रूप में बताया अपन ने। सर्वप्रथम किसी क्षेत्र का अचानक तापमान बढ़ना वो अपन कहें चक्रवात के आगमन का सूचक है और सर्वप्रथम उष्ण वाताग्र पहुंचता है और उष्ण वाताग्र पहुंचते ही वर्षा स्तरीय बादलों से हल्की वर्षा होती है। कुछ समय बाद पुनः और तापमान में वृद्धि होती है तो वो उष्ण वृत्तांश का सूचक होता है और वर्षा की मात्रा घटती है। फिर धीरे धीरे तापमान गिरने लगता है, कम होता है और कपासी वर्षा मेघ या कुमलोनिम्बस बादलों से भारी वर्षा होती है जो शीत वाताग्र के आने की सूचना देता है। और फिर धीरे धीरे अपन के वर्षा की मात्रा घटती जाती है और जो शीत वृत्तांश का सूचक है और इस तरीके से चक्रवात गति करते हुए आगे बढ़ जाता है। और इनके मार्ग को ही अपने नाम क्या दिया है, झंझापथ, जिसको नाम रखा है स्टॉर्म ट्रैक कहा गया है। तो ये तो अपनी बातें थी इसकी मौसमी क्रियाविधि। अब आप देखिए इससे संदर्भित जो कुछ बातें थी अपनी जो दोनों के संदर्भित रूप में।
अपने क्या लिखा है इसमें, किसी स्थान का अचानक तापमान बढ़ना, किसी स्थान का अचानक तापमान बढ़ना चक्रवात आगमन का सूचक है। सर्वप्रथम उष्ण वाताग्र का भाग पहुंचता है, जिससे वर्षा स्तरीय बादलों से हल्की वर्षा होती है। कुछ समय बाद तापमान में पुनः तापमान में वृद्धि होने लगती है और वृद्धि हुई है, वृद्धि होने लगती है तथा वर्षा की मात्रा घटती जाती है, जो उष्ण वृत्तांश आगमन का सूचक है। तब पुनः तापमान घटने लगता है तथा कपासी वर्षा मेघों से भारी वर्षा होती है, तो शीत वाताग्र के आगमन का सूचक है। धीरे धीरे वर्षा की मात्रा घटती जाती है, जिससे शीत वृत्तांश का भाग पहुंच जाता है तथा इस तरह चक्रवात गति करते हुए आगे बढ़ जाता है और इसके मार्ग या पथ को नाम क्या दिया है, झंझापथ। अब देखिए इसमें आगे नेक्स्ट देखिए, चक्रवात के जो दोनों प्रकार हैं, उष्ण कटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय, दोनों का तुलनात्मक अध्ययन करें। कुछ जो इनकी विशेषताएं हैं, ये कितने बड़े आकार में हैं, या अपन कहें किन पवनों के साथ गति करते हैं, उनकी चर्चा अपन ने नहीं की, वो तुलनात्मक दृष्टि से आप देखते हैं। अब देखिए आप इसको दो पार्ट में आप डिवाइडेशन कर लें बोर्ड को। इधर लिखा अपन ने उष्ण कटिबंधीय चक्रवात, उष्ण कटिबंधीय चक्रवात, और इस वाले भाग को आपके सामने लिखा है, को लिखा है शीतोष्ण कटिबंधीय। ये तुलनात्मक दृष्टि से जो अपन दोनों का जो अध्ययन कर रहे हैं, जो इसकी विशेषता है उसी से संदर्भित, इसकी विशेषता से संदर्भित अपन साथ साथ बात करेंगे। जैसे ये किन अक्षांशों के बीच है तो ये भी किन अक्षांशों के बीच है। जैसे अपन कहें ये व्यापारिक पवनों के साथ चलता है तो ये पछुआ पवनों के साथ, तो दोनों की उससे संदर्भित विशेषता की बात करते हैं। तो अपन शुरुआत करते हैं एक नंबर से इसका जो विशेषताओं में तुलनात्मक अध्ययन में।
एक नंबर, जिसमें लिखना आप एरिया, क्षेत्र। क्षेत्र क्या है? तो उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की जो बात करते हैं, इसमें लिखना आप क्षेत्र में पांच डिग्री से तीस डिग्री अक्षांशों के बीच के बीच दोनों गोलार्ध में। दोनों गोलार्ध का मतलब उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्ध में भी। अब विषुवत रेखा पे क्यों नहीं है? जब आपने बात की थी कि विषुवत रेखा के पास कोरियोलिस बल का मान न्यूनतम होता है, शून्य होता है, इसलिए वहां अपन कहें चक्रवातों की उत्पत्ति नहीं होती है। और कहां तक इनका विस्तार है? तीस तक। कई बार विकल्प में भी जो ऑप्शन आए, मान लो ऑप्शन ही पांच से तीस नहीं था तो आप क्या करते? तो ये ध्यान रखना है, कुछ ऐसे विकल्प भी हो सकते हैं। तो मैं आपके सामने लिखा आठ डिग्री से चौबीस डिग्री अक्षांशों के बीच दोनों गोलार्ध में, तो ये भी सही है। विकल्प आठ से चौबीस मिलता है, पांच से तीस नहीं मिलता है, तो आपको ध्यान रखना है आठ से चौबीस ये आइडियल आदर्श स्थिति है। पांच के बाद बनना शुरू हो जाते हैं और कई बार इनकी तीव्रता अधिक होने से ये तीस तक पहुंच जाते हैं। अन्यथा अपन कहें जहां लगभग आठ से और जो चौबीस के बीच यह इनकी ज्यादा अपन कहें तीव्रता होती है दोनों गोलार्ध। और ये भी पता है कि इन अक्षांशीय भागों के अंदर व्यापारिक पवनें चलती हैं, इसका मतलब ये व्यापारिक पवनों के साथ गति करते हैं। अब देखिए इसमें एक नंबर, इसका जो क्षेत्र की बात करते हैं, ये जो क्षेत्र है, इसका जो क्षेत्र है पैंतीस डिग्री से पैंसठ डिग्री अक्षांशों के बीच बीच दोनों गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्ध में भी, दोनों गोलार्ध। दूसरी विशेषता, ये तो पहली विशेषता थी क्षेत्र की, यानी ये ये का तात्पर्य है उष्णकटिबंधीय चक्रवात, ये व्यापारिक पवनों के साथ पवनों के साथ गति करते हैं।
और जो उधर की बात करते हैं इस तरफ वाले भाग की, ये यानी कि ये कौन से शीतोष्ण कटिबंधीय, ये पछुआ पवनों के साथ के साथ गति करते हैं, गति करते हैं। तो ये अपने पवनों के संदर्भित बात हुई अपने। तीसरी जो अपन देखी विशेषता इसमें, वाताग्र का निर्माण नहीं होता, इसमें समान वायु राशि रहती है। और इसमें अपन कहें तीन नंबर पे वाताग्र का निर्माण होता है। चार नंबर का तुलनात्मक रूप से नेक्स्ट चार नंबर अगले पेज पे देखते हैं। यह वाताग्र का निर्माण नहीं होता है उष्णकटिबंध में, यह वाताग्र का निर्माण होता है और वाताग्र के आधार पर इनकी उत्पत्ति होती है। फिर देखिए चार नंबर पे ये क्रम वाइज चल रहे हैं अपन, फोर्थ नंबर उसी के कंटिन्यूअस क्रम के अंदर यदि आप देखें तो उसी से है उत्पत्ति गर्म महासागरीय सतह से होती है। और ये भी लिखा था 27 डिग्री सेंटीग्रेड जो तापमान होता है महासागरीय जल की सतह का, तब इन चक्रवातों की उत्पत्ति होती है जो अपने का उष्णकटिबंधीय चक्रवात के रूप में है। और इसकी उत्पत्ति शीतोष्ण की वाताग्रों के मिलने से होती है। अपने देखा एक उष्ण वाताग्र एक शीत वाताग्र दोनों के मिलने से, दोनों के मिलने से फिर अपने कहा शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है।
गर्म महासागरीय सतह वाताग्र से मिलने से होती है। इसे में लिख देना जो महाद्वीप व महासागरीय दोनों सतह पे होती है, पर होती है, यानी ये दोनों सतह के ऊपर है। महाद्वीप पर भी इसकी उत्पत्ति हो सकती है और महासागर पर भी इसकी उत्पत्ति हो सकती है। देखो अब इसको ऊर्जा कहां से मिलती है? पांच नंबर पे ऊर्जा संघनन की गुप्त ऊष्मा से, से प्राप्त होती है। और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों में जो ऊर्जा है, पांच नंबर पे ऊर्जा वाताग्र से मिलती है, यानी इसमें वाताग्र से ऊर्जा मिलती है और इसमें अपने का संघनन की गुप्त ऊष्मा से अपन कहीं ऊर्जा मिलती है। फिर देखिए पांच नंबर पे तटीय भागों को, तटीय भागों को अधिक प्रभावित करता है, यानी स्थल भाग पे जाते जाते इसका प्रभाव कम हो जाता है और इसलिए इसको चक्रवात का लैंडफॉल भी नाम दिया था अपन ने। तो तटीय या तटवर्ती भागों को अधिक प्रभावित करता है। और छह नंबर पे इधर अपन ने लिखा तटीय, तटीय व, व स्थलीय दोनों भागों पर प्रभावित करता है। ये ध्यान रखना है, टर्म जो अपने ऊपर इसमें दोबारा लिखा नहीं है। इधर उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ये उष्णकटिबंधीय है, ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, इस तरफ वाली जो बात कर रहे हैं, और इधर जो बात कर रहे हैं ये शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है।
क्योंकि पूर्व वाले में अपन ने ये नाम लिखा हुआ था उष्णकटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध, तो इसी क्रम में अपन चलते हुए जा रहे हैं। जैसे अपने क्षेत्र की बात की, पवनों की बात की, उसी तरीके से सतह की बात की, ऊर्जा कहाँ से मिल रही है, किन भागों को ये अपन कहीं प्रभावित कर रहा है, उससे संदर्भित अपनी बात हुई है छह नंबर तक। नेक्स्ट लिखें सात नंबर पे, और ये आपके सामने इधर लिख दिया है उष्णकटिबंधीय चक्रवात, और इधर लिख दिया अपन ने शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। चक्रवात, जो इनका तुलनात्मक अध्ययन की अपनी बातें चल रही हैं। उष्णकटिबंधीय ये लो। अब देखिए इससे संदर्भित अपने आगे कैक नंबर पे लास्ट वाली थी अपनी, अपने बात की छह नंबर, सात नंबर जो अपन ने अभी जो बात नहीं की है कि इसका विस्तार कितना है, एरिया कितना है, जो क्षेत्र से संबंधित अपनी जो बात है सात नंबर, ये इनका विस्तार ऐसा लिख दें, इनका विस्तार 80 किलोमीटर से 300 किलोमीटर, यानी इनका जो उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का जो विस्तार है वो 80 किलोमीटर से 300 किलोमीटर के क्षेत्र के अंदर फैला होता है, 80 से 300 किलोमीटर तक होता है। और इनकी जब आप बात करते हैं सात नंबर पे, इनका विस्तार 1040 किलोमीटर से 1900 किलोमीटर तक होता है। इसका तात्पर्य उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का जो एरिया है वो छोटा है और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों का एरिया है वो बड़ा है, क्षेत्र ज्यादा है। ये बड़े क्षेत्र के ऊपर विस्तृत रूप में चलते हैं, ये छोटे क्षेत्र को प्रभावित करने वाले होते हैं। नेक्स्ट आठ नंबर पे, इनका जीवन काल, इनका जीवन, इनका यानी कितने समय तक जीवित रहते हैं, इनका जीवन काल दो दिन से सप्ताह तक, लगभग दो दिन से रहता है। कभी कई बार तो एक ही दिन रहता है, नहीं दो दिन से, और मैक्सिमम स्थिति हो सकती है तो सप्ताह तक। और इनका जीवन काल सप्ताह से एक माह तक होता है। यदि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का जो जीवन काल है तो सामान्यतः कम से कम तो एक सप्ताह और कई बार तो अपन कहें ये एक महीने तक भी अपन कहें ये जीवित रहता है। नौ नंबर पे, इनसे कम समय में समय में भारी वर्षा होती है, भारी वर्षा होती है। और इसमें उल्टा है अपन कहें नौ नंबर पे, इनसे लंबे समय में हल्की वर्षा होती है, हल्की वर्षा होती है। ये अपन कहीं कम समय में, ये लंबे समय में। और कम समय में अपन ने कहा कि ये तो बहुत लंबे समय तक रहे तो भारी वर्षा होती है, तो इसे अपन कहें बाढ़ की जैसी स्थिति भी उत्पन्न हो जाती है। नौ नंबर पे। नेक्स्ट लिखना दस नंबर पे, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, और इधर लिख दिया शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात।
चक्रवात। जो अपन ने लास्ट वाली जो विशेषता देखी है, जिसको अपन ने देखा है नौ नंबर पे, अगर इनसे कम समय में भारी वर्षा होती है और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों से लंबे समय के अंदर हल्की वर्षा होती है। तो दस नंबर पे लिखा है अपन ने, गति 48 किलोमीटर से 120 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। ये एवरेज है, औसत है। इनकी गति तो 160, 65, 180 किलोमीटर प्रति घंटा भी हो जाती है, लेकिन सामान्य रूप में 48 किलोमीटर से 120 किलोमीटर प्रति घंटा है। और इनमें इनकी गति, शीतोष्ण की गति 32 किलोमीटर से 48 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। यानी जहां इनका जो अंतिम जो अपन कहें गति की जो तीव्रता है 48, वहां से तो इनकी शुरुआत है। इसका मतलब ये तेज गति से चलते हैं, ये धीमी गति से चलते हैं, इसलिए इनका जीवन काल छोटा होता है, इनका जीवन काल बड़ा होता है। नेक्स्ट ग्यारह नंबर पे, चक्रवात में चक्षु का विकास होता है, नेत्र का विकास होता है। और इसमें अपन कहें चक्रवात में चक्षु का विकास नहीं होता है। ये दो बेसिक रूप में ऐसा भी है, उष्ण कटिबंध में वाताग्र नहीं बनते, इसमें वाताग्र बनते हैं। उष्ण कटिबंध में चक्रवात में चक्षु का विकास होता है, नेत्र या आंख का विकास होता है, जबकि शीतोष्ण में नेत्र या आंख का विकास नहीं होता है। और एक और लिखे नेक्स्ट विशेषता बारह नंबर पे, या जो उष्ण कटिबंधीय चक्रवात है पवने पवने बैरोट्रोफिक बैरोट्रॉफिक या जिसको अपन नाम देते हैं, पवनें बैरोट्रॉफिक रूप में होती हैं। बैरोट्रॉफिक का मतलब जो समान तापमान वाली, तापमान जिनका समान होता है उनको किस शब्द का प्रयोग किया है? बैरोट्रॉफिक, समान तापमान। ये ध्यान रखना इस टर्म को, बैरोट्रॉफिक। और इसमें पवनें बैरोक्लिनिक होती हैं। दस, ये ग्यारह नंबर लिख दिया, ये ग्यारह, ये बारह। इसमें पवनें बैरोक्लिनिक रूप में होती हैं। बैरोक्लिनिक का मतलब असमान, जो समान तापमान की नहीं है, एक ठंडी वायु राशि, एक गर्म वायु राशि, और उसी के आधार पर अपन ने ये देखा था, उसी के आधार पर अपन ने वाताग्र की उत्पत्ति बताई है। तो इस तरीके से अपने बारह विशेषताओं के रूप में जो अलग-अलग के रूप में देखा है, जहां उष्णकटिबंधीय चक्रवात की क्या विशेषताएं हैं, शीतोष्ण की क्या विशेषताएं हैं, और दोनों की विशेषताओं से संबंधित रूप में अपन ने इनका तुलनात्मक रूप से ये अध्ययन किया है। और ये जानकारी तुलनात्मक रूप से इस तरीके से भी जिसे आसानी से अपने को समझ में आए और तुलना भी की जा सकती है। कई बार प्रश्न आता है एक तरीके से, निम्नलिखित कौन सी उष्णकटिबंधीय चक्रवात की विशेषता नहीं है, कौन सी शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की विशेषता नहीं है, तो इस तरीके के प्रश्न में ये सुविधाजनक है। हाँ, कुछ इनकी बेसिक जानकारी अपन ने अलग-अलग लिखी है। वाताग्र से उत्पत्ति होती है, वहाँ वाताग्र का निर्माण नहीं होता है। महासागरीय जल की सतह उष्णकटिबंध में सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड हो तब जाके अपन कहें वहाँ महासागरीय सतह के ऊपर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। तो ये अपनी बातें थी जो तुलनात्मक दृष्टि से भी अपन ने देखा है। देखिए आप, जहाँ अपन ने तुलनात्मक दृष्टि से जो अंतर किया क्षेत्र के आधार पे, पवने व्यापारिक पवन है, ये पछुआ पवनों के साथ। उष्ण कटिबंध में वाताग्र नहीं बनते हैं, शीतोष्ण में वाताग्र का निर्माण होता है। फिर का उत्पत्ति गर्म महासागरीय सतह पे और जहां टेम्परेचर 27 डिग्री सेंटीग्रेड हो, वो अपने पहले लिख चुके हैं। वाताग्रों के मिलने से होती है, महाद्वीप है महासागरीय दोनों सतह पे होती है। ऊर्जा संघनन की गुप्त उष्मा से प्राप्त होती है, शीतोष्ण को ऊर्जा वाताग्र से मिलती है। फिर आपने कहा कि तटीय भागों को अधिक प्रभावित करते हैं, ये तटीय व स्थलीय दोनों भागों को प्रभावित करते हैं। विस्तार 80 से 300 किलोमीटर तक होता है, ये 1040 से 1900 किलोमीटर बड़े क्षेत्र पे होते हैं। इनका जीवन काल दो दिन से और सप्ताह भर, इनका एक सप्ताह से महीने तक, और इनका कम समय में भारी वर्षा होती है, ये लंबे समय में कम वर्षा होती है। गति 48 से 120 किलोमीटर और इनकी गति 32 से 48, और इनकी तेज गति जिसको अपन ने पूर्व में भी लिखा था, हरिकेन है, टार्नेडो है, टाइफून है, विली विली है, Cyclone है, ये चक्रवात। जैसे अभी अपन ने देखा कि ताउते तूफान आया, जहां अपन के 160 किलोमीटर, 150-60 किलोमीटर प्रति घंटा की जिसमें रफ्तार थी, गति थी। और अभी जो बताया जा रहा है, जो यास तूफान आ रहा है जो बंगाल की खाड़ी में, वो भी तट पे जब टकराएगा तो लगभग 150 किलोमीटर से 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भी ज़्यादा गति हो सकती है। इसमें चक्षु का विकास होता है, इसमें चक्षु का विकास नहीं होता। ये बैरोट्रोफिक समान तापमान वाली वायु होती है और इसमें अपन कहें बैरोक्लिनिक असमान तापमान वाली वायु होती है। इस तरीके से ये अपना टॉपिक था जो अपन कहें चक्रवात, चक्रवातों की उत्पत्ति, चक्रवातों की विशेषताएं, चक्रवातों के प्रकार, और आगे की बातें अपन आगे करेंगे।